हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल कुछ सी लैंग्विज सिलेटीड एमसी क्यू लिकराई हूं जो आपके डिसस्व पीजिटी कॉप्टर साइंस में आने की चांसिस है चलो स्टार्ट करते हैं क्यों सुन नमर वन सभी को पता है सी इच हाई लेवल जनल परप्रस लैंग्विज डाट प्रोसेसिंग लैंग्विज नन ओफ द अबाव तो सी लैंग्विज क्या आपकी हाई लेवल लैंग्विज है से आपकी ंईगर सी लैंग्विज से आपकी टीज़िटी एच मीं क्यों सार्फिय रहें सब्सक्राइब िग्विज़ करनी है तो गोटू कि लूप से लिया गया है है तो इसमें फर्स्ट आपका यूज ओफ गोट्टो हैंस दा लोजिकल क्लिरिटी ओफ एक ओल्ड सैकेंड है यूज ओफ गोट्टो मेक दा लिपगिंग टास्ट इसलियर थार्ड है यूज गोट्टो हैं यूँ वांट टू जंप आउट ओफ नस्टिलोग तो आपका सी श्रॉइंग लेंग्वेज के लिगे यूज होती है कि रोहें सन गे है आपका टो फैस्ट यापका ओप्शन एक टेक प्लेस अप्रों ऐस्ट टैक्प प्लेस अप्राइटर हैेज प्रेट ओप टे इफियोनिय है तॉस्ञ नमर Łख स्ताइक स्टेप्मे conservation पास्ति मैंस तो आपका इसका आंचर होगा बी और सी दोनों है दोनों राइट है इसमें आपका कौन सा कीवर्ड तो इसमें आपके पिरिंट एक में इस कोई भी कीवर्ड तिनों कीवर्ड है आपके C language में तो इसका आँचर है का आपका all of the above Question No.7 इनने for loop if the condition is missing then तो आपका it is assumed to present and taken to be false इनने for loop if the condition is missing then infinite looping can not be awaiting by a तो इसमें आपका continuous statement ही आपका right answer है Question No.10 Using go to inside for loop is equivalent to using continuous break return तो इसमें आपका none of the above आएगा यकिन के equivalent कोई भी नहीं है Question No.10 तो इसमें आपका आपको correct statement First है आपकी all the elements of the array should be of the same data type and storage class Second है आपका same होना चाहिए आपका data type भी same होनी चाहिए array में और storage class भी होनी चाहिए B है आपका the number of subscripts determine the dimensional of the array ये भी आपका सही है Third, the array element need not be of the same storage class ये रोंग है आपका for the option in the array definition The subscript can be any expression in non-zero integer value ये भी आपका रोंग है तो आपका answer A or B 11, the C language consists of number of keyword The C language में आपकी 32 keyword है Question number 12, the prototype मतलब आप declare करते हैं function को declare करने के लिए option in the header file तो option number V right है आपका stdio.s जो हम program के उपर declare करते हैं Question number 13, which operator has the lowest priority तो इसमें option number D right है 14, the type cast operator is इसमें आपका जो type option number A ये right है Question number 15, which function is used to read character as you type इसमें option number A right है करते हैं Thank you guys जो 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 भूज़िए जो जुबाए जाग ऑन्हा है